हलो गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं हूँ हर्बीर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टेडी चैनल स्टेडी 24 ओफिसियल में अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीजे जैनुएन मिलेंगी और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए तो मॉर्निंग न्यूज में मैं आज आपके लिए काफी इंपोटेंट खबरे लेकर आया हूँ और आज हम बात करने वाले हैं DSSB की जैसा कि आप जान रहे हैं आपने देखा होगा कि DSSB में क्या चल रहा है किस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन हुआ है तो सबसे पहले मैं आपको सिंपल सब्दों में कुछ बता देना चाहता हूँ कि अब जो कंट्रोवर्सी चल रही है काफी केंडिडेट्स आमने सामने हो गए है जिनका सिलेक्शन हुआ है और जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो जिनका सिलेक्शन हुआ है वो विपक्स में हो गए जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो भी विपक्स में हो गए तो दोनों आमने सामने हो गए हैं दो पार्टीज बन चुकी हैं तो इसका जो रीजन है वो क्या है सबसे पहले जो नॉर्मलाइजेशन का तरीका था बहुत गलत था और इससे पहले अगर हम बात करें तो जो एक्जाम हुआ था वो सिफ्ट में कराकर बहुत बड़ी गलती करी थी चलो सिफ्ट में भी हो गया तो जो रिपीटेड कोस नाये थे N.I.U.S. से कुछ सनाये थे ये सारे चीजे बहुत गलत हुई थी तो स्टार्टिंग से लेकर ही एक्जाम को लेकर मतलब बहुत बड़ी एक महावारत चेड़ी हुई थी बहुत बड़ा पंगा चला हुआ था तो ये बहुत बड़ी कमिया रही है D.S.S.B. ने जो करी है इसके बाद बाद में फिर तीस वाले अठाइस वाले काफी कंडिडेट्स अलग हो गए थे तेरह चौदे वाले अलग हो गए थे इसके बाद फिर रिजल्ट के लिए कंडिडेट्स गए और अब बाद में आप अभी देख पा रहे है रिजल्ट आने के बाद जो नॉर्मलाइजिशन हुआ है वो बहुत तो गलत लेवल पे हुआ है काफी ऐसे कंडिडेट्स हैं जिनके अच्छे मार्क्स बढ़े उन्हें वो बहुत अच्छा लग रहे है जो कंडिडेट्स जिनके अच्छे मार्क्स थे उनके marks कम रह गए या मतलब बढ़े ही नहीं है या कम हो गए है तो उनको बहुत दुख हो रहा है अब ऐसे उसमें क्या होता है जो चीज मैंने realize की है कि ऐसे उसमें वो candidates भी आगे आते हैं जो इस competition से बहुत जादा दूर थे और इसकी जो गलती में मानता हूँ वो DSSB की है क्योंकि ये सारी जो चीजे create हुई है DSSB की वज़े से हुई है सबसे पहले हम चाहते हैं कि जो normalization का तरीका है वो गलत है normalization एक अच्छे level से दुबारा किया जाए और काफी ऐसे candidates हैं जो 115-17 नमबर लाकर भी competition से बाहर हो गया है तो मुझे लगता है कि वो intelligent थे क्योंकि बहुत सारे बोलने कि वो comments आ रहे हैं बार बार कि उनमें योग्यता नहीं थी उनमें योग्यता थी 115 नमबर लेने वाला योग्य बच्चा है आप ये नहीं बोल सकते कि उसमें योग्यता नहीं थी वो योग्यता लायक था लेकिन जो DSSB ने normalization किया है वो बहुत गलत किया है इसके बाद एक मुद्दा और आता है इसमें जो मुद्दे उठे हैं बहुत सारे उठे हैं एक मुद्दा ये आता है कि 30 तारिक वाला 30 September वाला जो exam था उसमें repeated question किस angle से delete कर दिये वो तो पहली shift थी उसमें कौन से repeated question आ गए बच्चों के लिए तो सारे question नहीं थे वो अब उसमें से repeated question कौन से आ गए ये सबसे बड़ी गलती है repeated question का मतलब होता है कि जो question repeat हो पहली ही shift में किस कहां पे exam हुआ ऐसा जिसमें वो delete करे हो कहीं नहीं होता ये बहुत गलत system हुआ है 30 वाली shift में deleted question जो repeated question है जो delete किये हैं बहुत गलत करे हैं वो नहीं होने चाहिए थे इसके बाद 13, 14, 28 even 30 में भी अब 30 वाली shift में एक बच्चे के 95 marks थे वो भी competition से बाहर है अब एक बात बताओ 30 वाली shift में जैसा मैं पहले से ही बोलता आ रहा हूँ कि 30 वाली जो shift है वो oreo की तिलना tough थी और अगर उसमें कोई 95 लेके आ रहा है तो क्या वो लायक है या नहीं है मैं आपसे जवाब चाहता हूँ मैं यह नहीं कि किसी एक के पक्स में हूँ मुझे पता है कि कुछ भी होता है तो नुकसान भी होता है फायदा भी होता है लेकिन सच हो क्योंकि जो भरती में यह कर रहे है normalization दुबारा होना चाहिए बिलकुल और आप लोग तो अगर सचाई से इमांदारी से सोचे तो जरूर होना चाहिए क्योंकि जिसके 20-20 नंबर बढ़े हैं उससे तो बिलकुल बुरा लग रहा होगा कि सर्क क्या बोल रहे है एक मुद्दा और उठाया जा रहा है कि जो general की vacancies होती है वो 50% के राउंड होती है लेकिन वो इसमें 37% के अराउंड general की vacancies दे रखी है तो ये भी एक मुद्दा उठाया जा रहा है और काफी ऐसे candidates हैं जो जैसा मैं देख रहा हूँ उनको क्या कि 20-20, 25-25 30-30 नंबर free में मिल गए है तो उनको तो बड़ा दुख हो रहा है मैं आपको बता हूँ इस exam में जो बच्चे होस्यार हैं वो कुछ नहीं बोल रहे हैं उनको पता है कि normalization दुबारा भी हो जाएगा तो उनको क्या दिक्कत है लेकिन जो ऐसे हैं जो point पे थे और उनके marks बढ़ गए वो तो बड़े दुखी हो जाएगे तो सातियों बहुत गलत हुआ है और इसके regarding हमसे जितना भी possible होगा हम करेंगे हम exam cancel होने के पक्स में नहीं है अब कौन क्या कर रहा है कौन कहां गूम रहा है वो सारी चीज़े अलग है मैं किसी की guarantee नहीं ले सकता और मुझे दुख इस चीज़ का होता है कि जब आप लोगों के साथ हम result के लिए गूम रहे थे वो चीज़ आप भूल गए अब जो कुछ गलत हुआ है क्योंकि result के लिए जो गूम रहे थे वो candidates जो हमारे साथ थे result के लिए आये थे कौना था result के लिए जो sure होता है कि हाँ मेरा selection हो जाएगा उन में से 20% का selection हुआ है आपको यकीन नहीं है तो मैं पूरी list दिखा दूँगा आपको आप समझ सकते हैं उन में से 20% का selection हुआ है तो वो लोग उनके साथ क्या गलत नहीं हुआ अब बताए एक बार तो ये सारी चीजे बहुत गलत हुई है काफी ऐसे candidates हैं जो गलत बोल रहे हैं तो साथियों मैं आप लोगों की गलती नहीं बता रहा है गलती DSSB की है जिस तरह से उसने पूरा प्रोसेस है जो उस पे काम किया है अब एक बात बताएए अगर आप 115 नमबर लेने के बाद भी competition से बाहर हो जाते तो क्या आप अपने हक के लिए खड़े होते या नहीं होते अब हो क्या रहा है मैं सभी का नहीं बोल रहा लेकिन काफी ऐसे है जिनके 90 नमबर से 110 हो गए है 100 से 130 हो गए है वो candidates बिलकुल खुश है उनके लिए लग रहा है कि यार यह क्या हो रहा है क्योंकि जिस हिसाब से उनका तो selection होना ही नहीं था लेकिन DSSB का जो normalization है वो बहुत गलत हुआ है तो उन लोगों को क्या लग रहा है कि यार यह तो बहुत गलत हो रहा है तो उनके बारे में भी सोचे जो लोग दिन रात पढ़े हैं हाँ मैं समझ रहा हूं बिलकुल कि ऐसे उसमें वो लोग भी आगे आते हैं जो competition से बहुत दूर थे हम चाहते हैं कि normalization दुबारा हो अच्छे तरीके से हो और जिसको जो लायक है उससे हक मिले जो रह गए हैं और एक ही shift में लगबख सेम से मार्क्स वाले मैंने कल आपको बताया था तो ये गलत है हलाकि जो पहले काफी candidates थे result के लिए जाते थे उनमें से 20% अगर पास हो रहे हैं 80% जिनको पूरा यकीन था उनके साथ क्या हुआ है जो बंदे मेहनत कर रहे थे गुम रहे थे तो ये सारी चीजे बहुत गलत है और होता है क्या है उन्गली उठाने वाले बहुत लोग होते है लेकिन सच्चाई के लिए बोलने वाला कोई नहीं होता तो ये साथियों बहुत गलत है उम्मीद यही है कि आप सच का सहीयोग करेंगे लेकिन यह जो कंट्रोवर्सी डियसस्पी ने पैदा कर दिये बहुत गलत है और इस एक्जाम को लेके बहुत सारे मुद्दे उठ चुके हैं तो यही है कि जल्दी से नॉर्मलाइजेशन के उपर काम किया जाए डियसस्पी अच्छे से नॉर्मलाइजेशन करें दुबारा यही चीज हम बोलना चाहते हैं और यही हमारी अवाज है हमारा इसके अलावा कोई मुद्दा नहीं है मुद्दा यह है कि एक्जाम में जो यह तरीका हुआ है नॉर्मलाइजेशन का यह अच्छे से दुबारा हो जिससे बच्चों को बेनिफिट मिल चके और आगे देखते हैं क्या होता है उम्मीद यही है कि सारी चीजे अच्छी होंगी तो सात्यों गुडबाई टेक कियर थेंक यू जैहिन वन दे मात्रम